क्या एक्चुअल में हमें सब chapters पढ़ने पड़ेंगे, क्या सारी पोएम्स पढ़नी पड़ेंगी, हमें रास्ता साधन अटेंड करना पड़ेगा, व्याकरण क्या बहुत टफ होता है सर, स्कोरिंग साइट्स क्या है सर, ये सारी चीज़ें, सारी की सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे with one short revision of some chapters as well. मैं कुछ आपको पैसेजेस, कुछ पार्ट्स जो सेक्शंस हैं आपके पेपर के, वो भी मैं प्रीवियस क्वेश्चन पेपर से डिस्कस करके आपको इस वीडियो में बताऊंगा विथ प्रूफ कि आपका हिंदी का पेपर पैटर्न कितना ईजी है और सिर्फ दो दिन में आप कैसे पचास मार्क्स स्कोर कर सकते हैं रियलिस्टिकली। तो वीडियो को अंत तक देखिए, मैं बहुत सारे PDF और बहुत सारी बातें डिस्कस करने वाला हूँ, तो हमारे साथ ज़रूर बने रहिएगा। सबसे पहले कि ये जो दो दिन की स्ट्रैटेजी है, दो दिन की स्ट्रैटेजी मैं कह रहा हूँ, क्यों ये दो दिन की स्ट्रैटेजी पे मैं बहुत जोर डाल रहा हूँ, तो दिस, इसका बहुत सिंपल रीज़न है कि आप as a twelfth HSC student B K, economics, O C M, maths, S, तो आप इन्हीं सब सब्जेक्ट्स में फंसे रह जाते हैं और लैंग्वेजेस को प्रायोरिटी नहीं दे पाते। तो एक स्मार्ट स्टडी, स्मार्ट स्ट्रैटेजी ही आपको इस सब्जेक्ट में स्कोर करने के लिए हेल्पफुल हो सकती है और ये वीडियो उसी बारे में है, ठीक। तो ये दो दिन प्रिपरेशन क्या है ये मैं आपको बताना हूँ, चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले एक ओवरव्यू देखें तो आपको आपके सब्जेक्ट, इस सब्जेक्ट में पांच विभाग होते हैं, ठीक है। गद्य, पद्य, विशेष अध्ययन, व्यवहारिक हिंदी व अपठित गद्यांश और पांचवा होता है व्याकरण का विभाग, ठीक है। इसमें तीन सेक्शन आपके बीस बीस मार्क्स के होते हैं, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, और बाकी दोनों दस दस मार्क्स के होते हैं। और इस तरीके से ये ओवरऑल एटी मार्क्स का पेपर पैटर्न बनता है। बीस मार्क्स के सेक्शन है, जैसे कि गद्य विभाग, पद्य विभाग और फोर्थ वाला आपका अपठित गद्यांश। हम फिलहाल इसे यही कंसिडर करते हैं। इसमें आपको ना बारह बारह मार्क्स के सीन पैसेजेस और पोएम दी गई होती है और उसी बेस आपको आंसर ढूंढ के लिखना होता है। मतलब आपका आंसर आपके पेपर में छुपा है। हम डिस्कस करेंगे कि कितने इजी पेपर्स होते हैं, कितने इजी क्वेश्चंस होते हैं उस पेपर के, ठीक है। एंड then final जो आपका होता है टेन मार्क्स का हिंदी विशेष अध्ययन और व्याकरण, ये फुल मार्क्स, ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है आपके फुल मार्क्स स्कोर करने के लिए। The both are the easiest section of your Hindi paper pattern, ठीक है। तो इस तरह से मैं बस आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू आइडिया दे रहा हूँ कि कितना ईजी है आपका Hindi paper pattern. हम ज़रा धीरे से के लिए अगर देखें तो इसमें होता क्या क्या है, यहाँ पे देखिए आपका जो पहला विभाग होता है गद्य विभाग, मैंने आपको जैसे कहा कि छः छः मार्क्स का आपका दो सीन पैसेज होता है। इसमें क्या होता है कि इस छः मार्क्स में से भी जो दो दो मार्क्स के जो आंसर होते हैं यही सिर्फ आपको पैसेज से ढूंढ के लिखने होते हैं, ठीक है। जितने भी सीन पैसेज सीन पोएम होंगे सेम यही पैटर्न है, बट मैं आपको फिर भी दिखा दूंगा पद्य के टाइम और फोर्थ विभाग के टाइम कि क्या अलग है। कुछ नहीं है, सब कुछ सेम टू सेम है। आपको एक पैसेज दिया है, उस पर बेस आपको आकलन कृति पूछी, मतलब वेब डायग्राम्स होते हैं कि एक आंसर के चार आंसर्स लिखिए, मतलब एक क्वेश्चन के चार आंसर्स लिखिए, ठीक है। आपको ये सो एंड सो है क्वेश्चन में लिखा गया और आपको चैप्टर से ढूंढ के बताना है। Then second होता है आपका शब्द संपदा, यहाँ पे आपको क्या पूछा था, समानार्थी, विरुद्धार्थी, लिंग बदलना या फिर लिंग पहचानना, ऐसे सारे शब्द आते हैं।
ये आपको यहाँ पे शब्द समझना पूछा था। And the third thing which they ask you every time, जब भी आपको पैसेज दिखेंगे, सीन पैसेज हो, अनसीन पैसेज हो, कुछ भी हो, अभिव्यक्त, यहाँ पे आपको अपने विचार, कोई भी एक अच्छी सी लाइन लिखी है, लाइक कि लालच बुरी बला है, मित्रों का महत्व, पेड़ हमारे दाता हैं, माता पिता का सम्मान करना, ऐसी कोई भी अच्छी बात लिखी गई होगी और उस पर आपको अपने विचार लिखने हैं फॉर टू मार्क्स। तो ये जैसे एक ब्रीफ मैं बता रहा हूँ, हम जब क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे with previous year proof paper patterns, तो आप देखिए कितना ईजी पैसेज होते हैं। जैसे ये देखिए मैंने फरवरी 2023 का एक पैसेज उठाया, ये पैसेज है आपका निराला भाई, जो सेकंड चैप्टर है आपके आपके टेक्स्ट बुक में उसका है, ठीक है। देखते हैं इसका क्वेश्चन। ये आपको पैसेज दिया गया है यहाँ पे एज इट इज़, छः मार्क्स का पैसेज है जैसे मैंने आपको कहा था। अब इसमें आपको दो दो मार्क्स के लिए पैसेज में से आंसर ढूंढ के लिखना है। सबसे पहला है संजाल पूर्ण करना है। तो संजाल जिसके अंदर आपका चार्ट वेब ऐसा होता है, अलग अलग होता है, बॉक्स होता है, सर्कल होता है, जो भी होता है, ठीक है। तो दो मार्क्स के लिए पूछा गया। यहाँ पूछा गया निराला जी का जमा किया हुआ रुपया इस प्रकार समाप्त हो गया। अब निराला जी एक निर्धन इंसान थे, ये सब चैप्टर एक्सप्लेनेशन मैंने ऑलरेडी कर रखा है, इसकी वीडियो आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पूछा गया कि उन्होंने कुछ अमाउंट जमा है वो कैसे ख़त्म हो गया। अब ढूंढने से पहले सर आंसर कैसे ढूंढना है, सबसे पहले ये अश्योर कीजिए कि सर मैं एटलीस्ट एक से दो बार इसको एक रीडिंग दे दूँ। ये जो पैसेज है टाइम लगता है दोस्तों, गंदी विभाग अकेला एक घंटा लगता है दोस्तों इसको, ठीक है, पूरा एक आवर का लगता है, एक घंटा, ठीक है, इट्स ओके, टाइम लीजिए, आराम से पढ़िए, थोड़ा समझ के पढ़िए, ठीक है, फिर आपको आंसर आराम से मिलेगा, I am guarantee. आपको फर्स्ट में नहीं सेकंड पैसेज में ये चीज़ मिल जाएगी कि अशुद्ध नमक से लेकर नापे तक, चप्पल से लेकर मकान के किराए तक जो अनुपात मैंने बनाया, जब वह निराला जी को पसंद आ गया तो पहली बार मुझे अर्थशास्त्र का ज्ञान, यहाँ पे आपको ये सेकंड पैसेज यहाँ से शुरू हो जाएगा। अब पचास रुपये चाहिए विद्यार्थी का परीक्षा शुल्क जमा करने के लिए, ये उनका एक पहला एक्सपेंस था जिसकी वजह से उनका पैसे खत्म हो गए। व्हाट, विद्यार्थी का परीक्षा शुल्क मतलब एग्जामिनेशन फीस, ये आपका एक पॉइंट हो गया। अन्यथा वो परीक्षा में नहीं बैठ सकेगा, ये यहाँ पे आगे लिखा है। संध्या होते होते किसी साहित्यिक मित्र को साठ देने की आवश्यकता पड़ गई। यहाँ पे देखिए साहित्यिक मित्र को साठ, साठ रुपये मतलब यहाँ पे कहा गया वो देने की आवश्यकता हो गई, सेकंड पॉइंट हो गया। दूसरे दिन लखनऊ उसके तांगे वाली की माँ को चालीस का मनी ऑर्डर करना पड़ा। यहाँ पे देखिए थर्टी थर्ड हो गया, ठीक है, चालीस का मनी ऑर्डर। दोपहर को अपने दिवंगत मित्र की भतीजी के विवाह में के लिए सौ रुपये देना अनिवार्य हो गया। यहाँ पे देखिए फिर से सौ रुपये की बात हो गई, ये हो गया आपके चार पॉइंट्स। बेसिक रीडिंग किया सर, सेकंड पैसेज में ही देखिए पूरा सामने सामने आपको आंसर मिल गया, ठीक है, सामने ही था आपके, बस आपको प्रैक्टिस करनी होगी। और ऑल्दो मैं बहुत सारी वीडियोस ऐसे भी लाऊंगा जहाँ पे हम पैसेजेस को कैसे सॉल्व करना, पैसेज से कैसे आंसर ढूंढा गया था, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स भी हर चैप्टर वाइज मैं डिस्कस करूँगा। अगर आपको वीडियो जल्द से जल्द चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सेकेंड आ गया ये हो गया आपका शब्द संपदा का सेकंड पार्ट होगा, फर्स्ट था संज्ञानात्मक। अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको कहा कि आपको विरुद्धार्थी, समानार्थी, लिंग बदलना, लिंग पहचानना, ऐसे ही कोई क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ पे, जिसके आंसर्स आपको या तो पैसेज से ढूंढने या तो अपने खुद से लिखने, कभी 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 आपको खुद से भी आंसर्स लिखने होते हैं, ठीक है। तो बेसिक जनरल नॉलेज, आपको बेसिक हिंदी भी आती है तो अच्छी बात है, आप ढूंढ सकते हैं। जैसे वियोग, अब यहाँ पे आपको पैसेज में आंसर ढूंढने कि इसका वियोग का क्या आएगा, तो वियोग मतलब होता है अलग होना, संयोग मतलब होता है एक साथ होना। यहाँ पे आपको संयोग कहीं मिल जाएगा। ये सॉल्व पेपर भी आपको हमारे ऐप पे मिल जाएगा, वहाँ पे आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण मतलब पास का, पास से जुड़ता हुआ मिला जुला वर्ड। देखिए कैसा होता है, अगर आपको विरुद्धार्थी का भी एक शॉर्टकट बताता हूँ, अगर आपको नहीं समझ आता कि इसका विरुद्धार्थी क्या है, मेरा हिंदी इतना स्ट्रांग नहीं है सर, तो क्या करने का कि इससे ही रिलेटेड कोई वर्ड, इससे ही मिलता जुलता, जैसे कि यहाँ पे उत्तीर्ण था तो यहाँ पे अनुत्तीर्ण वर्ड है, अनुत्तीर्ण वर्ड है, दोनों राइम कर रहा है या फिर थोड़ा आसपास का लग रहा है। जैसे कि नापसंद वर्ड है, इसको तो आप बोल दोगे पसंद, नापसंद पसंद, थोड़ा मिलता जुलता शब्द था ना सर। एक शॉर्टकट, एक ट्रिक आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, ठीक है। ये मैं जैसे हैक बता रहा हूँ, आप इसे फॉलो कर सकते हैं। अज्ञान ज्ञान, ये सिंपल वर्ड होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये एक पैसेज होता है। एंड लास्ट में आता है आपका जीवन में मित्रों का महत्व, दैट इज अभिव्यक्ति, पर्सनल रिस्पॉन्स का क्वेश्चन, दो मार्क्स के लिए चार पाँच दस लाइन जितना लिख सकते हो आप लिखो, भर के लिखो, टाइम लो, आपको एग्जामिनर यहाँ पे कंफर्म एक से दो मार्क्स दे ही देगा। अच्छी राइटिंग है, थोड़ा सेंसिबल लिखा है और अच्छे से पूरे दो मार्क्स मिलेंगे, पूरी गारंटी है। और सिर्फ लिखा है, थोड़ा सा मिलता जुलता, मतलब मित्रों के बारे में लिखना, माता पिता के बारे में मत लिखना कि माता पिता मुझे बहुत मारते हैं। वैसे ऑल्दो आप यहाँ पे ये पॉइंट डाल सकते हैं कि आपके माता पिता भी आपके अच्छे दोस्त होते हैं, मित्रों से रिलेटेड कुछ पॉइंट लिखा, एक से डेढ़ मार्क्स कंफर्म है, आपको मिल जाता है। सो इस तरीके से ये आपका एक छः मार्क्स वाला पैसेज मैंने यहाँ पे ऑन द स्पॉट सॉल्व करके दिखाया, वीडियो आएगी इस पर भी आपको मिल जाएगी। ठीक है, एक और PDF देख लेते हैं हम लोग, एक और प्रीवियस ईयर एग्जाम का जो कि था मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का, एक पैसेज हम लोगों ने सॉल्व किया। यहाँ पे एक और देख लेते हैं। देखिए अगेन आकृति सा पूर्ण कीजिए, आपको यहाँ पे पैसेज से आंसर ढूंढ के लिखना है कि संसार में, अब संसार में क्या, यहाँ पे आंसर ढूंढना पड़ेगा हमें। संसार में सर पाप है, ये देखो यहाँ पे मिल गया हमको, देखते आके घुमाया सर और इतना छोटा सा पैसेज था सामने मिल गया, पाप है। जीवन में क्या है सर, जीवन में दोष है सर, आंखें घुमाई सामने दिख गया। व्यवहार में, व्यवहार, व्यवहार में अत्याचार है सर, सामने दिख रहा है। ओके, ये प्रिंटिंग मिस्टेक एक्चुअली प्रीवियस में, एक में शायद व्यवस्था भी होगी, तो व्यवस्था में अन्याय है सर, उस साल शायद मार्क्स भी मिलेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसको आपको डायरेक्ट आंसर मिला, कितना ईजी है सर, ठीक है। तो ये देखिए मैं ऐसे सॉल्व करके दिखा रहा हूँ आपको, मैं प्रोवाइड करूँगा इसके वीडियोस भी, बने रहिएगा मजा। देन देखिए मैंने आपको कैसे कहा था कि शब्द संपदा के लिए आपको विरोधार्थी, समानार्थी, लिंग यही सब पूछा था, तो यहाँ पे आपको इसके समानार्थी सेम टू सेम मीनिंग वाले वर्ड्स होने होंगे। समाज सेवा ही ईश्वर सेवा है, इस पर अपने विचार लिखिए। किसके विचार? कोई बुक की वैल्यू, कोई बुक का रटा रटा आंसर चाहिए क्या? नहीं सर, आपको क्या लगता है समाज सेवा ही ईश्वर की सेवा?
आप अगर सोशल वर्क करेंगे तो वही भगवान की मदद कर रहे हो, आप भगवान की सेवा करो, वही लिखो अपने हिसाब से। अब हम सेकंड पे आते हैं, दैट इज पोएट्री सेक्शन. ये तो हम लोगों ने देख लिया गद्य का, ये मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे भी इसके वैसे वीडियोस आने वाले दोस्तों। ये टोटल बारह मार्क्स का गद्य हो गया। अब सर मुझे क्या पता कुछ कुछ आंसर नहीं मिले सर, तो मुझे शब्द संपदा में विरुद्धार्थी नहीं आ रहा, समानार्थी नहीं आ रहा, तो मुझे अभिव्यक्ति में पूरे दो मार्क्स नहीं मिलेंगे, तो ये बहुत सारे तो, तो जो आपके आंसर्स हैं इसके लिए सिंपल चलिए ठीक है ना, नहीं पूरे के पूरे छः नहीं मिलेंगे, शायद इसमें चार मार्क्स मिल जाए, इसमें चार मार्क्स मिल जाए, ठीक है, आठ मार्क्स मिल सकता है एटलीस्ट, एक दिन की मेहनत से आठ मार्क्स मिल रहा है इसमें, नहीं, ठीक है। और ये तो मैं बहुत एटलीस्ट बोल रहा हूँ, बहुत लीस्ट मार्क्स बोल रहा हूँ आपके कि आठ मार्क्स में मिल जाएगा। ऐसा ही आपका देखिए पद्य में भी सेम दो पोएम्स दी गई हैं, अब पोएम्स का आंसर ढूंढना तो बहुत ईजी है। क्यों मैं आपको दिखाता हूँ अभी अभी का अभी एक सॉल्व एक क्वेश्चन पेपर के थ्रू देख लीजिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन पेपर है दो हज़ार चौबीस का, दो सीन पोएम्स मैं निकालता हूँ। देखिए अभी ये अवधी भाषा में थोड़ी सी, ये आपके टेक्स्ट बुक की सबसे कठिन पोएम है क्योंकि ये सरल हिंदी में नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना, कुछ कुछ पोएम के लिए प्रैक्टिस कर लीजिएगा। जैसे ये चैप्टर, ये पोएम है गुरुवाणी का, ठीक है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा पढ़ के जाना होगा क्योंकि यहाँ पे थोड़ी खड़ी हिंदी है, पुरानी टाइम की हिंदी, तो यहाँ पे आपको आंसर देने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। मैं आपको एक ईजी वाला दिखाएगा क्योंकि ऑल्दो मैं उस पर अगर डिस्कशन करूँगा तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। जैसे ये देखिए यहाँ पे तेरी गति मिति तू ही जाने क्या तो आ क्या को आखी वाड़े, मतलब ये भी एक थोड़ी खड़ी हिंदी वाली पोएम है, बट यहाँ पे आपको आंसर इजीली मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे कैसा आरती के लिए सजा थाल, अब एक आरती के लिए थाल सजा था, उसका आपको कृतिपूर्ण यहाँ पे एक सजी हुई थाली में क्या क्या आता है वो यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है। एक थाली में आपने आरती की थाली देखो, उसमें दीपक होता है, राइट, उसमें मोती होते हैं, राइट, उसमें आप कह सकते हैं कि राख होती है, मतलब राख मतलब टीके के लिए, ठीक है, चंदन होता है, राइट। तो यहाँ पे वही चीज़, सारी चीज़ें लिखी गई कि देखिए गगन में काल रविचंद दीपक बने, कौन दीपक बना है? रविचंद, रविचंद दीपक। तारा, तारका मंडल जनक मोती, तारक जो तारा मंडल है वो क्या बना है? मोती सर। धूप मया मलयालीन धूप जो टीका होता है वो बनी है। पवनो चवरो करे, देखिए यहाँ पे इसका आंसर आ गया, ठीक। ये थोड़ी खड़ी हिंदी वाली है इसलिए आपको थोड़ा ट्रिकी लग सकता है। सिंपल हिंदी वाले पोएम्स भी आते हैं, दो दो पोएम्स है उधर, वहाँ पे आप आठ से छः मार्क्स आराम से, छः से आठ मार्क्स आराम से स्कोर कर सकते हैं। उचित मिलान, ईश्वर, अब ईश्वर कहाँ पे है? आकाश, आकाश कहाँ पे है? समय, समय क्या होता है? खोज। अब ऐसे आपको यहाँ पे वर्ड्स जुड़े जुड़े से लिखना है। जैसे यहाँ पे देखिए मैंने आपको कहा था कि आपका जो शब्द संपदा होता है वो होता है समानार्थी, ठीक है, विरुद्धार्थी, ऐसी सब बेस पे होता है। यहाँ पे लिखा है उचित मिलान कीजिए, करूँ क्या सर, कहाँ से क्या ढूंढना है? तो यहाँ पे एक्चुअल में आपको सबके समानार्थी शब्द पूछे गए थे। जैसे ईश्वर का समानार्थी होता है प्रभु, ठीक है, आकाश का समानार्थी होता है गगन, समय को काल भी कहते हैं, काल चक्र कहते हैं दोस्तों। खोज खोजत, तो ये एक मुझे हैक मिल गया, मतलब मोस्टली आपको थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिकी कंफ्यूज करने के लिए बात है, but we are smart student of course, we are in twelfth, ठीक है। अब थर्ड है अभिव्यक्ति, पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन। जैसा कि मैंने आपको कहा, यहाँ पे देखिए पोएम में भी सेम टू सेम वैसे ही सब कुछ चीज़ें थी जैसे कि पैसेज के लिए थी। विद्यार्थी गुरु, विद्यार्थी जीवन में गुरु का महत्व, आपके लिए आपके टीचर्स क्या इंपॉर्टेंस रखते हैं, इसे अपने शब्द में चालीस से पचास शब्दों में लिखिए, लिखिए ना, कुछ भी लिखिए। यहाँ भी मैं एक्सपेक्ट करूँ अगर बारह में से छः या फिर आठ मार्क्स, ठीक है, छः से आठ मार्क्स हम एटलीस्ट लेके चलते हैं, आठ मार्क्स, ठीक है। बहुत ज़्यादा खुद को डाउनग्रेड मत समझिए, यू आर माई स्टूडेंट्स दोस्तों, ठीक है, तो आप पक्का इसमें स्कोर कर सकते हैं। तो ठीक है, देखिए सेम हम लोगों ने बीस में से आठ मार्क्स यहाँ भी देखे थे, यहाँ भी पद्य में भी मैं बीस में से आठ देख लेता हूँ। एंड सेम अगर मैं थर्ड बीस मार्क्स वाला सेक्शन जाते इस दैट इज़ विभाग चार, यहाँ भी बीस मार्क्स है, again same to same same pattern है, दो छः छः मार्क्स के पैसेजेस है। देखिए ये छः मार्क्स का था, यहाँ पे देखिए छः मार्क्स का परिच्छेद है, आकलन, शब्द संपदा और अभिव्यक्ति, same to same. Then same फिर से आपको अपठित परिच्छेद है, अपठित परिच्छेद मतलब पैसेज दिया है ना सर, आंसर उसे ढूंढना है, सेम चीज़ करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से आठ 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 जो तीनों बीस मार्क्स के हमारे सेक्शंस हैं उसमें हमें हमारा बेस्ट फ्रेंड मिल गया, दैट इज़ कि पठित अपठित, हमें पैसेज दिया है, पोएम दी गई है, उसमें से आंसर ढूंढना है, ठीक है। तो अगर हम सबके इन तीनों के मिला मिला के आठ आठ मार्क्स भी कंसिडर करते हैं सर, कितने, आठ एटलीस्ट, आठ एटलीस्ट, आठ एटलीस्ट, ठीक है, कितना हो गया, चौबीस हो गया। अभी एक और बाकी है, दैट इज विशेष अध्ययन, तीसरा विभाग। यहाँ भी देखिए, यहाँ भी आपको छः मार्क्स का एक और पैसेज मिल जाता है। यहाँ पे, यहाँ पे भी मैं छः से चार मार्क्स, चार से छः मार्क्स कंसिडर करता हूँ, ठीक है। चलिए चार ले लेते हैं, ठीक है, चार मार्क्स मिल रहे हैं सर, ठीक है। पहले चौबीस, इसमें के चार कितने हो गए, चौबीस चार अट्ठाईस। लास्ट आता है आपका व्याकरण, जो कि मैंने सबसे लास्ट के लिए बचा के रखा था, जो कि सबसे सीक्रेट और सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होता है, सबसे सीक्रेट और सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होता है, दैट इज योर फिफ्थ विभाग, व्याकरण का विभाग, ठीक है। अब व्याकरण में क्या है, व्याकरण में सर काल पूछा है, अलंकार पूछा है, रस पूछा है और मुहावरे पूछे हैं। ये सब कहीं देखा देखा सा लग रहा है सर। हाँ, ये आपके टेंथ का, टेंथ लेवल के क्वेश्चन आंसर है। काल परिवर्तन, अलंकार पहचानना, रस पहचानना, ठीक है, मुहावरों को वाक्य में कन्वर्ट करना, मतलब मुहावरों को पहले आप उसका अर्थ समझाए कि जैसे कि चार चांद लगाना, टस से मस ना होना, ठीक है, वाह वाह करना, तारीफ करना, ऐसे मीनिंग लिखिए, वाक्य बनाइए, ठीक है। आपको दिखाता हूँ कुछ प्रीवियस ईयर के पेपर्स, ठीक है, कितने ईजी होते हैं। और यहाँ पे कितने ईजी होते हैं। और यहाँ पे अगर मैं सिर्फ ये चार सेक्शंस वाक्य शुद्धिकरण को छोड़ भी देता हूँ, चलिए ठीक है, वाक्य शुद्धिकरण लोगों को मात्रा और फुल स्टॉप कॉमा इसमें प्रॉब्लम होती है। ये जो दस मार्क्स है ना सर, इसमें चलिए मैं आपके लिए छः मार्क्स कंसिडर करता हूँ। ये जो आपका एक आध आंसर, जैसे कि आप रस नहीं पहचान पाए, अलंकार नहीं पहचान पाए, कुछ गलती हो गई, या फिर कहीं आपका काल में गलती हो गई, यहाँ पे मैं छः मार्क्स एटलीस्ट पकड़ के चलता हूँ, ईजी छः मार्क्स, ठीक है, क्योंकि आपके दसवीं का सिलेबस है। अब अगर इसमें भी कुछ लोगों को प्रॉब्लम होगी तो मैं इस पर भी वीडियोस जल्दी आने वाला हूँ, बट ये छः मार्क्स आपके पाँच मिनट की मेहनत है, जस्ट पाँच मिनट की मेहनत। अगर आपने ढंग से व्याकरण के वीडियोस देखे, आपको व्याकरण थोड़ा भी बहुत आता है ना, आप ये छः मार्क्स आराम से स्कोर कर सकते हैं। और ये मैं लीस्ट मार्क्स पकड़ के चलता हूँ, इसका अगर आप टोटल देखेंगे तो आठ, सोलह, चौबीस, अट्ठाईस और ये thirty four, thirty four out of eighty marks आपको रिटर्न एग्जाम में लीस्ट मेहनत में मिल जाएंगे। सिर्फ एक दिन की मेहनत है। मैंने जितना आपको दिखाया, जितना आपको गिनाया, पैसेज से आंसर ढूंढना, पोएम से आंसर ढूंढना, एक दो पेपर रेफर कीजिए, PDF में आपको अपलोड करके दे दूंगा, सॉल्व करना भी सिखाऊंगा मैं। व्याकरण थोड़ा बहुत देखिए, छः मार्क्स, ये आपको लीस्ट मार्क्स थर्टी फोर आराम से कहीं नहीं गए। इसके अलावा विशेष अध्ययन के लघुत्तरी और रसास्वादन और फर्स्ट में आपका लघुत्तरी जो छः मार्क्स के पूछा, ये सब मैं वीडियो में लाने वाला हूँ, और वो भी बहुत ईजी, ठीक है, मैं इजीली बताऊंगा ये, बट बिना मेहनत मेरे वीडियोस नहीं भी देखेंगे तो भी थर्टी मार्क्स फोर मार्क्स आपके हैं, सेल्फ स्टडी के हैं आपके मार्क्स, ठीक है। और इसमें अगर आप अपने इंटरनल्स के फिफ्टीन सिक्सटीन मार्क्स समझ लीजिए, फिफ्टीन मार्क्स जोड़ लेंगे तो ये बन जाता है फोर्टी नाइन। एवरेज अगर मैं फिफ्टी लूँ, कहीं से आपको थर्टी फोर का फिफ्टी थर्टी फाइव मार्क्स भी तो हो सकता है, आपको फिफ्टी मार्क्स मिल सकते हैं सिर्फ जेन्युइन प्रूवन एक दिन, अच्छी एक दिन की मेहनत के, ठीक है। अब वो एक दिन में अगर आप ये सब चीज़ कर लेते हैं, एक दिन की मेहनत है, आप ये सारी चीज़ें दो दिन में करना चाहते हैं, आप पे डिपेंड करता है। बट ये fifty marks, fifty marks out of hundred in Hindi you can score very easily, ठीक है। ये देख लीजिए, मैं आपको कुछ व्याकरण के लास्ट लास्ट में आते थे, आपको कुछ क्वेश्चन भी दिखाए तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप देखेंगे खुद कहेंगे कितने ईजी है सर, काल परिवर्तन है, मैं पढ़ लिख कर नौकरी करने लगूंगा। पूर्ण भूतकाल, पूर्ण भूतकाल में क्या होता है, आ था, ई थी, ऐसे सब वर्ड्स होते हैं, ठीक है। सामान्य भविष्यकाल में सेंटेंस चेंज करना है, उनका जमा किया हुआ रुपया समाप्त हो गया, उनका जमा किया हुआ रुपया समाप्त हो जाएगा, गा, गी, ये ऐसे वर्ड्स यूज होते हैं सर, ये मुझे पता है, चेंज कीजिए ना। दो मार्क्स का काल परिवर्तन है। देखिए यहाँ पे भी आप पूर्ण भूतकाल, ये सब आपको चार में से कोई दो करना, तो कितना ऑप्शन है, ऑप्शन ही ऑप्शन है यहाँ पे। व्याकरण इसलिए सबसे ईजिएस्ट और स्कोरिंग आपके लिए सेक्शन है, आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहे हैं और आपके लिए बहुत सिंपलर सेक्शन है ये, ऑप्शन पे ऑप्शन और कॉन्सेप्ट भी पुराना, ठीक है। अलंकार पहचानना है, अलंकार पहचानना है, रूपक है आपका, अतिशयोक्ति है या फिर आपका उपमा है, कौन सा अलंकार है। अलंकार पे मैं एक सेपरेट वीडियो जरूर लाऊंगा, दो मिनट का कॉन्सेप्ट है, आप बस उस वीडियो को फॉलो कर ले, समझ जाएगा आपको। रस पहचानिए, पोयम की जो लाइन है उसमें कौन सी फीलिंग है, रस यानी कि फीलिंग, फीलिंग क्या बता रहा है पोयम, ये आपको लिखना है, ठीक है। मुहावरे एक्सप्लेन कीजिए। सो ये आपका प्रीवियस के क्वेश्चन पेपर्स है और देख सकते हैं आप कितना ईजी है। सो होप सो कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें।